राम राम भाइयों, क्या हाल चाल? साथियों, आज हम आए हैं करनाल haryana के अंदर। यहाँ पे एक पिता है और उनके बेटे की जोड़ी है जो बहुत ही प्रोग्रेसिव ढंग से नए हिसाब से खेती कर रहे हैं। किस चीज़ की खेती कर रहे हैं, उससे कितना मुनाफा कमा रहे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट आप कैसे ये खेती अपने पास, अपने गांव, अपने जमीन में कर सकते हैं। तो इसी सब चीज़ों की पूरी जानकारी लेने के लिए आज हम आए हैं रेड सन प्लांटेशन चंदन वाला, जो नॉर्थ India का सबसे बड़ा चंदन, सफेद चंदन जो सैंडलवुड होता है, उसकी नर्सरी है। तो सबसे पहले मिलते हैं फार्म के मालिक से। राम राम जी, नमस्कार। नमस्कार।
राम राम जी।
आपने कितने एकड़ में ये चंदन की खेती कर रखी है यहाँ पे?
सर मैंने जो कर रखी है दो एकड़ में मेरी सैंडलवुड की प्लांटेशन है और मेरे बड़े भाई की तीन एकड़ में सैंडलवुड की प्लांटेशन है। 2016 से हम चंदन के ऊपर काम करना शुरू कर दिया।
हम्म।
2017 में गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया कि कोई भी फार्मर चंदन लगा सकता है। इससे पहले आपको गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ती थी, बट 2017 के बाद पूरे ऑल ओवर India आप कोई भी फार्मर खेती कर सकता है।
जी।
तो मैंने 60 प्लांट अपने यहाँ पे जो सबसे बड़े चार साल के हो गए हैं, यही 60 प्लांट सबसे पहले मैंने सीड से उगाए थे।
हम्म, जो ये वाले हैं।
अब करीब 18 फीट के अराउंड के हो चुके हैं। अगर आप उसके साथ खड़े होंगे तो आप देख पाएंगे।
जी जी जी। अच्छा जी।
खाली चोरा गांव में नहीं या करनाल में नहीं, पूरे सिक्स स्टेट्स, जम्मू से लेकर Rajasthan, आपके यूपी, Punjab, हिमाचल प्रदेश, हर जगह पे हमने चंदन लगाए हैं।
हम्म, हम्म, जी।
और सबसे अच्छी बात यह है, जहाँ भी चंदन लगाए हैं वहाँ चंदन चल रहे हैं और अच्छे चल रहे हैं।
अच्छा, आपका सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट है।
Success rate it is above 90%।
जी।
अगर कोई भी किसान थोड़ी मेहनत करता है, थोड़ा बच्चों की तरह पालता है, तो 100% भी रेशो आ सकती है।
तो चार साल पहले आपने ये जो साठ पौधे लगाए, इसके बाद कुल मिला के आपके पास कितने चंदन के पौधे हैं?
Sir that is above 2500, 2400 plant sandalwood.
चौबीस सौ सैंडलवुड के पौधे आपने तैयार कर रखे हैं। और एक एकड़ की बात करें तो एवरेज कितने पौधे लग जाते हैं?
सर ये डिपेंड करता है कि किस जगह का एकड़ है। अगर आप haryana में लगाते हो तो 434 पौधे लग जाते हैं एक एकड़ में।
अच्छा जी।
अगर Punjab में लगाते हो तो दो साइज़ के आते हैं वहाँ पे एकड़, एक में 600 लग जाते हैं, एक में 434 लग जाते हैं।
जी।
अगर आप यूपी में लगाते हो तो वहाँ पे थोड़ा छोटा है, 400 प्लांट्स लगाते हैं। Rajasthan में 300 प्लांट्स लगते हैं। तो that depends upon कितना एरिया है।
तो ये आपने जो पौधे लगाए हैं ये कितने टाइम बाद मैच्योर हो जाएंगे?
12 से 15 साल लगेंगे।
बारह से पंद्रह साल लगेंगे, दो साल की प्योद को ट्रांसप्लांट करने के बाद।
बाद जो एवरेज ग्रोथ रहेगी पर प्लांट की एक एकड़ में, वो वन ईयर में फाइव टू सिक्स फीट रहेगी, वो हम अटेन कर रहे हैं।
हम्म, ये एक पौधा बता रहे हैं एक सौ पच्चीस।
वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़।
ठीक है, तो ठीक है,
जो टू ईयर्स प्लांट है दैट इज़ वन ट्वेंटी फाइव rupees, एक सौ पच्चीस का है। और जो होस्ट प्लांट है वो सिक्सटी रुपीज़ का है।
तो तो इसके अंदर एक एकड़ की अगर कॉस्टिंग लगाए इनिशियल इन्वेस्टमेंट की, पौधे हो जाएंगे 434 एवरेज हमारे यहाँ का जो haryana का एकड़ होता है जिसमें पांच बीघे होते हैं उसमें लग जाएंगे। तो आपका एक सौ पच्चीस रुपए के हिसाब से एक पौधा है, तो उसकी कॉस्टिंग आ गई हमारी
सेवेंटी थाउजेंड
सत्तर हजार के करीब प्लांट्स की कॉस्टिंग आ गई, प्लस निराई गुड़ाई की अगर लेबर मांग ले तो बीस पच्चीस हजार रुपए एकड़ के हिसाब से ये थोड़ा इरिगेशन का भी आ जाएगा खर्चा, थोड़ा बिजली का भी आ जाएगा।
प्लांट्स की कॉस्टिंग आ गई है।
हम मान के चलते कि डेढ़ लाख रुपए पहले साल की फुल फ्लेज कॉस्टिंग आ गई।
जैसे कोई भी फार्मर है पाँच छः एकड़ लगाना चाहता है तो वो ये सोच के चले फिफ्टी परसेंट लैंड आपकी खाली रहेगी। जो फिफ्टी परसेंट है वो आप सैंडलवुड के लिए छोड़ दोगे, उसमें कुछ नहीं करना।
बिल्कुल सही बात है।
अगर उसमें कुछ करोगे तो आपके पौधे खराब होने के चांसेस हैं।
ठीक है, तो आपका ये कहना है कि लाइन टू लाइन गैप यहाँ पे 12 फीट का दिया गया है, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो ये बीच की जो 10 एक फीट की जमीन है, यहाँ पे आप सब्जियों की खेती कर सकते हैं, मूंग दाल की खेती भी कर सकते हैं।
तो सिर्फ एक आपको पानी वाली चीज़ नहीं करनी। एग्जाम्पल गन्ना हो गया या धान हो गया, सिर्फ इन दोनों चीज़ों को छोड़ के इवन आप फ्रूटिंग भी कर सकते हो।
धान हो गया जी,
ड्रैगन फ्रूट लगा सकते हो, पपाया लगा सकते हो, पोमीग्रेनेट लगा सकते हो और गुआवा लगा सकते हो।
हम्म। जी,
जो उससे इनकम है वो सारी रिकवर हो जाएगी जितनी भी आपकी लगी हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल। कि ये तो हमारा सैंडलवुड का पौधा है जी, इसके साथ आपने सेकेंडरी एक पेड़ और ये लगा रखा है जो होस्ट होता है।
होस्ट प्लांट है
ये पेड़ क्या है, इसका क्या कॉस्टिंग रहती है और ये क्यों लगाना जरूरी है?
सर। ये सैंडलवुड पैरासाइट पौधा है।
पैरासाइट
पैरासाइट पौधे वो होते हैं जो खुद फूड प्रिपेयर नहीं कर सकते, उनको हेल्प की ज़रूरत होती है दूसरे प्लांट से।
जी बिल्कुल
तो आउट ऑफ न्यूट्रिएंट्स सिर्फ तीन न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो सैंडलवुड अर्थ से ले सकता है, बाकी सारे वो होस्ट प्लांट से लेता है अपने न्यूट्रिएंट्स।
ठीक है।
अब इसको और इसको जड़ मिलाने में नौ महीने से एक साल लगेगा।
तो ये वाला हमारा जो होस्ट प्लांट है, ये क्या कॉस्टिंग का पड़ जाता है और इसमें हम क्या क्या लगा सकते हैं?
सर सिक्सटी रुपीज़ का होस्ट प्लांट है।
ठीक है, ये कौन सा पेड़ है?
ये ऑस्ट्रेलियन बूटा है।
ये ऑस्ट्रेलियन पाइन वुड है जो लगा रखी है।
करेक्ट।
ये बेसिकली जो चंदन है वो पैरासाइट होती है, जैसे कि लीच जो बरसातों में हमारा खून चूसती है। आप समझ लीजिए सैंडलवुड एक लीच की तरह है, इसको जिंदा रहने के लिए अलग से न्यूट्रिएंट की जरूरत होती है, जिसके लिए ये सेकेंडरी होस्ट प्लांट लगाया गया है। इसकी जड़ें जो सैंडलवुड है वो 9 महीने के अंदर इसकी जड़ों पे पकड़ बना लेती हैं और इसकी खुराक से ये जिंदा रहते हैं। तो आप अगर सैंडलवुड लगा रहे हैं तो आपको साथ में सेकेंडरी होस्ट प्लांट लगाना पड़ेगा। सेकेंडरी होस्ट प्लांट के साथ साथ जैसा कि ये बता रहे हैं कि जब छोटा बच्चा होगा हमारा सैंडलवुड का, 2 साल से लेकर 3 साल तक, तब उसके अंदर ये आपको लाल रंग का जो पत्तेदार वाली क्रॉप है, हेज है, ये लाल मेहंदी जो है वो लगानी पड़ेगी।
हेज, लाल मेहंदी भी बोलते हैं उसको।
ये सेकेंडरी वाले का कॉन्सेप्ट क्या है जी, क्या वैरायटी है?
वो लाल इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इसको नाइन मंथ्स तक कौन न्यूट्रिशन देगा,
अच्छा, जो स्टार्टिंग के 9 मंथ है जब तक ये जुड़ नहीं रहे हैं, तो ये हमारा सेकेंड ईयर से क्या कॉस्टिंग रहेगी हमारा एकड़ की, इसमें क्या मेंटेनेंस की कॉस्टिंग रहेगी?
उससे रूट्स नहीं मिलाएगा तब तक न्यूट्रिशन कौन देगा। मेंटेनेंस कॉस्टिंग जो सेकंड ईयर में जो उसका खर्चा है वो ऑलमोस्ट हाफ हो जाता है।
अच्छा, तो पहले साल इसकी 1 लाख डेढ़ लाख के बीच में कॉस्टिंग आएगी, उसके अगले साल से मात्र आपका पंद्रह बीस हजार पच्चीस हजार रुपए खर्चा है, वो भी मेनली वीडिंग पे है और कुछ दवाइयां जो इसमें लगेंगी जैसे फंगस वगैरह के लिए लग जाती हैं, उनके बचाव के लिए होगा।
बस वीडिंग पे है। करेक्ट।
तो आपको ज्यादा खर्चा नहीं करना है, लो मेंटेनेंस प्लांट है ये
लो मेंटेनेंस प्लांट है और वो भी स्टार्टिंग के इनिशियल स्टेज में वन ईयर टू ईयर और थ्री ईयर। उसके बाद तो इनको मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
जी।
उसके बाद आप उनको सिर्फ न्यूट्रिशन देते जाओ, ऑर्गेनिक न्यूट्रिशन देते जाओ, बस और कुछ नहीं करना है।
ठीक है, अपना ये है कि वर्मी कंपोस्ट, गोबर की सड़ी गली खाद, ये सब डाल दीजिए और अतिरिक्त कोई चीज डालने की जरूरत नहीं है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
12 साल बाद, 13 साल बाद या 15 साल मैक्सिमम के बाद इसमें हमारा क्या पोटेंशियल है, हमारी कितनी इसमें कमाई हो जाएगी?
सर एक एकड़ में मरे से मरा बिल्कुल लोवेस्ट प्राइस एट करोड़ रुपीस
हम्म, आठ करोड़ रुपए आपका एक एकड़ का मिलेगा बारह से पंद्रह साल के बाद मिनिमम,
मिनिमम। और अगर पूरा रेट पे मिला तो that is 25 crore.
एक एकड़ का।
2030 से पहले एक्सपोर्ट ओपन हो जाएगा और पर एकड़ आराम से 25 करोड़ का जाएगा,
अच्छा, तो जैसे आपने पाँच एकड़ लगा रखा है तो आपके पास कम से कम भी ये आठ से दस करोड़ के हिसाब से मिनिमम हमें एक एकड़ का मिल रहा है, तो आपका अराउंड चालीस से पचास करोड़ का पाँच एकड़ के अंदर माल तैयार हो जाएगा बारह साल के अंदर।
बिल्कुल हो जाएगा। और अगर पूरा एक्सपोर्ट रेट मिला तो यही आपको 100 करोड़ में मिलेगा।
अच्छा
अब आप ये देख सकते हैं, ये साढ़े तीन साल का पौधा है
अच्छा, ये साढ़े तीन साल का पौधा है।
और आप इसकी हाइट देख सकते हैं, मेरे ख्याल से आप भी साथ खड़े हो गए, सिक्स फीट,
हाँ, छः फीट मेरी हाइट है, छः फीट तो मेरी हाइट है, और आप देख लो ये तीन साल की ग्रोथ है, साढ़े तीन साल की ग्रोथ है।
साढ़े तीन साल की,
आराम से ये पंद्रह से अठारह फीट पे पहुंचा हुआ है, और जो इससे और एक साल पहले लगाया था
वो, वो इससे ऊपर है
वो बीस फीट पे पहुंच गया है। फिर ये आपने नई प्लांटेशन कर रखी है इस तरफ, ये कब करी है प्लांटेशन?
सर। ये अ, अक्टूबर में करिए, सितंबर अक्टूबर में।
अच्छा जी,
और ये आप देख सकते हैं सिर्फ नाइन मंथ्स हुए इस प्लांट को।
अच्छा ये नौ महीनों की ग्रोथ है और ऑलमोस्ट ये छह फीट इधर पहुंच चुका है हाइट इसकी।
करेक्ट। 80% ऑफ प्लांट्स, कोई बड़े भी हैं कोई छोटे भी हैं, इससे भी बड़े हैं।
अच्छा
तो अप्रॉक्स फाइव टू सिक्स फीट तो आपकी एक साल क्रॉस करेगी ही करेगी।
ठीक है, आपने यूकलिप्टस कर रखा है, उसके बाद सैंडलवुड की पहली लाइन है, हम ये लाइन पकड़ लेते हैं। सैंडलवुड की एक लाइन लगी, फिर ये आपका पंद्रह फीट जगह खाली है, इसके बाद एक और सैंडलवुड का ये लगा हुआ है, इसके साथ में ही आपने ये प्राइमरी इसका न्यूट्रिशन का पौधा लगा रखा है, जो ये अब इसका साथ छोड़ के इस वाले जो आपका ऑस्ट्रेलियन वुड है इसमें चढ़ जाएगा।
करेक्ट। करेक्ट, लगा रखा है।
तो ये इस हिसाब से हमने स्पेसिंग करनी है।
वुड
और ये जगह जो आपके होस्ट प्लांट और सैंडलवुड के बीच में है और दो सैंडलवुड की रो के बीच में है, यहाँ पे आप जो मर्जी आए कर सकते हैं। सिर्फ धान, गन्ना ऐसी फसलें जिनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत रहती, वो वाली क्रॉप आप इंटरक्रॉपिंग में नहीं करेंगे।
नहीं कर सकते,
तो ज़मीन तैयार करने के पे ही बात करें, ये किस किस टाइप की मिट्टी में हो जाता है?
सारी मिट्टी में हो जाता है, बस आपके बारिशों में पानी खड़ा नहीं होना चाहिए।
ठीक है, तो इसमें हमें बेड पे लगाना है या इसको नॉर्मल समतल ज़मीन पे लगाएं?
नॉर्मल समतल जमीन पे लगाना है।
ठीक है,
बेड इसलिए डिफरेंशिएट करते हैं ताकि आप अपनी खेती कर सको और सैंडलवुड का बेड अलग रहे।
ठीक है।
आपको यही नहीं पता होगा कि हमने खेती कहाँ करनी है।
तो ये इस हिसाब से मेड़ बना रखी है कि आपका जो ये खेती करने वाली दस फीट की जगह है उसका पानी हमारे सैंडलवुड में ना जाए।
मेड बना रखी है, it is just correct correct.
पानी की ही बात करें, सिंचाई में, इरिगेशन में ड्रिप ज़्यादा बढ़िया रहता है या इसमें खुला पानी ज़्यादा बढ़िया रहता है?
That depends upon farmer pocket, कितना बजट है।
अच्छा, ठीक।
बट मेरे हिसाब से हमने कोई ड्रिप नहीं लगा रखी है और वी आर रनिंग सक्सेसफुली।
हम्म हम्म। अच्छा।
हाँ, जहाँ पे वो वाटर कम है वहाँ पे आप ड्रिप इरिगेशन कर सकते हो और
हम्म हम्म। पानी की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, मतलब पीएच, टीडीएस, ईसी, ये क्या होना चाहिए? मीठा पानी चलेगा इसमें या खारे में भी हो जाएगा?
खारे में भी हो जाएगा।
अच्छा।
वाटर जो पीएच है, अगर आपका पीएच कम है, नॉर्थ इंडिया में नहीं है कम, अगर पीएच कम है, साढ़े पाँच छः का पीएच है तो आप रेड सैंडलवुड लगाओ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। अच्छा
अगर आपका पीएच ज़्यादा है, अल्कलाइन है, तो आप सात से ऊपर है, आप white sandalwood.
ठीक है, सात से ऊपर है, white sandalwood लगाओ। तो यहाँ पे आ, पानी का टीडीएस क्या होना चाहिए?
TDS doesn't matter.
Doesn't matter.
हाँ,
अच्छा, क्योंकि ज्यादातर मैंने यही देखा है कि जितना कम,
जो फ्रूटिंग प्लांट्स होते हैं उसके लिए टीडीएस ज़रूरी होता है।
अच्छा,
It is not a fruiting plant, ये फ्रूट प्लांट नहीं है।
तो मीठा पानी अच्छा हो तो ठीक है, नहीं तो भाई साहब के अनुसार ये खारे पानी को भी टॉलरेट कर लेती है।
कर लेता जी।
बहुत अच्छी बात है। तो ये हमने लगा लिया, इसके बाद क्या क्रोनोलॉजी रहेगी? हमने जमीन प्रिपरेशन समझ ली, हमने इरिगेशन समझ लिया, ठीक है।
सर आपको सफाई रखनी है,
इसके अंदर खरपतवार को उगने नहीं देना, ठीक है।
खरपतवार नहीं होने देनी है।
ये दो टाइप के अलग अलग पौधे हैं, एक तो हमारा चंदन है, एक उसका होस्ट प्लांट है।
करेक्ट, ठीक है जी।
इन दोनों की प्रूनिंग होगी, क्योंकि यहाँ भी देख रहे हैं इनकी शाखाएं, ये कर सकता है, ठीक है,
ये प्रूनिंग आप कोई भी फार्मर कर सकता है, कोई भी फार्मर कर सकता है। सैंडलवुड आप देखोगे हमने इसको टच भी नहीं कर रखा,
ठीक है। तो इसमें प्रूनिंग होगी, इसमें पहली प्रूनिंग कब जाके होगी?
ढाई साल के बाद पहली प्रूनिंग होगी।
ढाई साल में पहली प्रूनिंग होगी। इस प्रूनिंग की भी इसकी कुछ टेक्निकलिटीज होती हैं, हर किसी के बस की बात नहीं है, ट्रेनिंग लेके करे तो अच्छा है। एक सैंडलवुड का पौधा 12 साल अपनी मैच्योरिटी कंप्लीट करने के बाद उसमें कितनी वुड की प्रोडक्शन हो जाती है, सबसे ज़्यादा यूजेबल कौन सा पार्ट रहता है और क्या रेट पे ये बिक जाता है अभी के टाइम पे? फ्यूचर को तो अभी पता नहीं कितना रेट बढ़ेगा क्या रहेगा, अभी क्या रेट चल रहा है?
सर आज के रेट के हिसाब से जो एक्सपोर्ट का प्राइस है that is thirty thousand rupees K G, but export ban है आज, नहीं कर, सरकार के थ्रू होगा, एक्सपोर्ट बैन है, सेल करना है।
अच्छा, एक्सपोर्ट आप खुद से नहीं कर सकते, सरकार के थ्रू होगा, तो आपको गवर्नमेंट को ही सेल करना होगा।
जो गवर्नमेंट का प्राइस है वो that is thirteen thousand five hundred rupees पर के जी,
तेरह हजार पाँच सौ पर किलो।
पर के जी करंट के हिसाब से, क्योंकि अभी जो माल अवेलेबल है वो सिर्फ गवर्नमेंट के पास है, प्राइवेट में नहीं है।
अच्छा अच्छा,
प्राइवेट में लीगल हुए 2017 से है, जो पहली फसल आनी है वो 2030 में आनी है।
हाँ बिल्कुल।
2030 से पहले दे विल अलाउड, अलाउड कर देंगे, एक्सपोर्ट आप कर सकते हो।
अच्छा, तो ये है कि अभी के हिसाब से तो बहुत बढ़िया है ही, और 10 साल बाद एक्सपोर्ट ऑन होते ही ये तेरह हजार पाँच सौ किलो के हिसाब से जो अभी बिक रहा है वो तीस हजार रुपये किलो से ज़्यादा हो जाना चाहिए, उससे ऊपर ही जाएगा, लेकिन मिनिमम तो उतना ही रहेगा। फिर भी करंट की बात करें तो एक पौधे के अंदर हमारा मैच्योर होने के बाद कितनी प्रोडक्शन निकल जाएगी?
12 से 15 साल में 15 से 20 किलो पर प्लांट हार्डवुड हम उसका मीडियम कर लेते हैं, 17 केजीस हमारी लैंड में आएगा,
जी अच्छा, तो इसमें जो यूजेबल पार्ट है वो पंद्रह किलो के करीब आएगा। एवरेज मान के चले तो सत्रह किलो एक पौधे के अंदर से हमारे को हार्डवुड, जो सैंडलवुड है, जो मेन प्रोडक्ट है, जो बिकता है, जिसका परफ्यूम में भी बहुत काम आता है, दवाइयों में भी बहुत काम आता है, आ, बहुत सारे रिलीजियस धार्मिक ऐसे एक्टिविटीज़ होते हैं जिसमें चंदन की लकड़ी ही चलती है, वहाँ पे इतनी ज़्यादा डिमांड है।
एवरेज आएगा।
तो इसका रेट के हिसाब से हम देखें आज के टाइम पे भी अगर आपके पास सैंडलवुड तैयार हो जाता है साढ़े तीन लाख चार लाख के करीब ये आपका एक चंदन का पौधा बिकेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चौबीस सौ पौधे लगा रखे हैं पाँच एकड़ के अंदर।
सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक मेरे दिमाग में जा रहा है, आपने फेंसिंग कर रखी है यहाँ पे, लेकिन फेंसिंग ये कटीले तारों की है, ये फेंसिंग आप चेंज करेंगे फिर चार साल बाद या अभी?
करेक्ट, बिल्कुल करेंगे सर। अभी कोई ज़रूरत नहीं है किसी फार्मर को टेंशन लेने की कि चोरी होगा, बिल्कुल चोरी नहीं होगा। आठ साल तक आप टेंशन फ्री रहोगे, तब तक हर सेकंड और थर्ड एकड़ में सैंडलवुड लग जाएगा।
अच्छा, तो फिर तो डिमांड भी इसकी कम हो जाएगी क्योंकि सब लगा देंगे।
डिमांड अगर पूरा India मिलके भी लगा देगा तब भी डिमांड फुलफिल नहीं कर सकता।
अच्छा,
जो इसकी डिमांड है दैट इज़ 300% और जो प्रोडक्शन है इज़ ओनली 30%।
जी जी जी।
जो वेरिएशन है दैट इज़ वेरी बिग.
एक मेरा सवाल ये था कि इसमें सरकार की कोई सब्सिडी वगैरह भी है?
सर सरकार की सब्सिडी फ्रॉम सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये
अच्छा, तो सेंटर का मतलब है कि पूरे देश भर में मिल जाएगी सब्सिडी
मिल जाएगी। थर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर एकड़ की सब्सिडी है डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से।
जो स्टेट गवर्नमेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है।
हाँ, डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से पर एकड़, पर एकड़।
थर्टी थाउजेंड पर एकड़ की सब्सिडी है। तो साथ ही उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो और जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी के साथ साथ अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन की बेल घंटी भी दबा देना। तो जल्दी मिलते हैं अगली ऐसी ही कोई बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, राम राम।